ज़ुबैर की गिरफ्तारी पर जर्मनी का तंज, भारत तो खुद को सबसे बड़ा लोकतंत्र कहता है। फैक्ट चेकर पत्रकार मोहम्मद ज़ुबैर की गिरफ्तारी का मामला देश विदेश में छाया हुआ है। पत्रकार ही नहीं, तमाम राजनेता भी इस पर अपनी अलग अलग प्रतिक्रिया दे रहे हैं। इसी सिलसिले में जर्मनी के विदेश मंत्रालय ने भी तंज कसते हुए प्रेस की आज़ादी पर सवाल उठाए हैं। विदेश मंत्रालय ने कहा, भारत खुद को दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र कहता है और पत्रकारों को बोलने लिखने के लिए जेल में डालता है। दरअसल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पत्रकार ने मंत्रालय के प्रतिनिधियों से पूछा कि प्रेस की आज़ादी की बात करने वाले जर्मनी की तरफ से भारत में हो रही इन घटनाओं पर कोई प्रतिक्रिया क्यों नहीं दी जा रही। इसका जवाब देते हुए मंत्रालय के प्रतिनिधि ने कहा, हम हमेशा ही प्रेस फ्रीडम के पक्षधर रहे हैं। भारत से प्रेस की आज़ादी की उम्मीद की जाती है क्योंकि वो खुद को दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र कहता है। इसके साथ ही जर्मन विदेश मंत्रालय की तरफ से कहा गया, स्वतंत्र रिपोर्टिंग किसी भी समाज के लिए ज़रूरी है, इसकी अपनी एक अहमियत है। पत्रकारिता की आज़ादी और अहमियत की ये बात भारत पर भी लागू होती है। गौरतलब है कि पत्रकार मोहम्मद ज़ुबैर ऑल्ट न्यूज़ नाम की एक फैक्ट चेकिंग वेबसाइट में काम करते हैं, जिसकी वजह से अक्सर bjp, आरएसएस के तमाम नेताओं के भी दावों पर सवाल करते हैं, दूसरे तथ्य भी सामने रखते हैं। इस वजह से उन्हें वर्तमान सत्ताधारी दल का विरोधी माना जाता है। हालांकि जुबैर की गिरफ्तारी एक पुराने ट्वीट को लेकर हुई, जिसमें एक हिंदी फिल्म के सीन को उन्होंने ट्विटर पर पोस्ट किया था। उस सीन में हनीमून होटल को हनुमान होटल लिखे जाने का एक हास्य था, क्योंकि मोहम्मद ज़ुबैर ने नुपुर शर्मा के बयान मामले में धार्मिक भावना का हवाला देते हुए नुपुर का जमकर विरोध किया था। इसीलिए भी उन्हें ऐसे ही मामले में गिरफ्तार किया गया है, जिससे सत्ताधारी दल साबित कर सके कि उसके विरोधियों का रिकॉर्ड भी कोई अच्छा नहीं है।